हाई फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल स्टॉक राइडर सु फ्रेंड्स स्टॉक एलेस इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे एक्सिस बैंक लिम्टेड इसी स्टॉक के बारे में 52 वीक का हाई है 866.90 52 वीक का लोग है 616 क्वांटिटी आज की टेडिंग सेशन में टेड हुई थी 85,50,806 डिलीवरी क्वांटिटी 45,41,769 डिलीवरी परसेंटेज है 53.11 डिलीवरी परसेंटेज बहुत अच्छी है मार्किट कैप है 2,3,670 करोड की डेट है 8,69,72 करोड का प्लेज परसेंटेज 0 शेर ओल्डिंग प 4,3 से 51,38 यह नॉमिनल कम है डिए इसकी 23,27 से 25,32 यह बढ़ी है पब्लिक यानि डिटेलर 11,72 से 11,66 यह कम है लेकिन लास्ट टू कार्टर की कंपेरिजन में 11,55 से 11,66 यह बढ़ी है यह जी स्टॉक का वंडे का चार्ट वंडे के चार्ट में आरे साई 53 यह है वनवीक का च वंडे के चार्ट में यह श्टॉक 866 के आसपास का हाई लगाता है उसके बाद नीचे लो लगा देता 650 के आसपास में अब यहाँ पर देख रहे होगा एक डब्लू पैटर्न काइंड ओफ फर्म करने की कोशिस करेगा यह श्टॉक बट अभी यहाँ पर जो एक इसका इसक स्टॉक ट्रेड कर रहा था लास्ट 5-6 दिन से और आज इसी स्टॉक में एक अच्छी तेजी दिखी 684 के ऊपर यह स्टॉक बुलिस हुआ और 697 के आसपास में भी इस्टॉक गया था उपर 696.35 पे इस्टॉक आज बंद हुआ है तो जो लोग उपा की लेवल पर इन्वे रेंच्मेंट देख रहे हैं आप आज का हाई 697 के ऊपर जैसे यह ऊपर क्रॉस करें आप एंट्री ले सकते हैं इसके ऊपर जो फर्स टार्गेट होगा वह 713 उसके बाद में 750 और उसके बाद में 790 यह इसके ऊपर के टार्गेट्स है बट एस पॉर दस्विंग ट्रेड आप मेरे strategy जो है, वो same है, 3-5% profit then exit, तो जो लोग इसी stock में swing trade के लिए देख रहे हैं, वो लोग ये stock को अपनी watch list में add करके रख सकते हैं, और अपना decision ले सकते हैं, आपको buy करना है और नहीं करना है, वीडियो के analysis देखके, आप buy sell मत कीजिए, आप अपने financial advisor से contact कर लीजिए, वीडियो सिर्फ education purpose के लिए है, buy sell के recommendation के लिए नहीं है, so friends ये थी सी stock की best analysis, thank you so much